आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes के यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा, U.P BIHAR में GST REGISTRATION लेना हुआ मुश्किल। क्यों मुश्किल हुआ U.P BIHAR में REGISTRATION लेना? क्योंकि वहां पर मांग रहे हैं लोग बाग रिश्वत। कैसे मांगते हैं ये लोग बाग रिश्वत, मैं आपको बताता हूँ। होता क्या है, जब आप GST REGISTRATION अप्लाई करते हो तो जैसे हमने GST REGISTRATION अप्लाई करा किसी क्लाइंट का, तो REGISTRATION की फाइल सबमिट हो जाती है। उसके बाद क्या होता है, ये क्या करते हैं, हमारी एप्लीकेशन पे लगाते हैं रिजेक्शन कि आपने ये ये डिटेल फर्निश नहीं करी। हम क्या करते हैं, उस डिटेल को डाल देते हैं कि लो जी ये डिटेल ले लो। उसके बाद ये फिर दोबारा से रिजेक्शन लगाते हैं कि आपने ये डिटेल तो दे दी, अब की बार ये डिटेल नहीं दी। फिर हम वो डिटेल भी दे देते हैं। फिर ये कुछ ऐसी डिटेल मांग लेते हैं, ये ऐसा रीजन डाल देते हैं कि जिससे हमें REGISTRATION मिले ही ना। और उसके बाद जब हम ऑफिसर के पास जाते हैं मिलने, वो कहते हैं सर आपको पता है, सर आपको पता है कि कुछ खर्चा दे दो तो REGISTRATION हो जाएगा। मैंने कहा कहाँ लिखा हुआ है लॉ में? कहते हैं लॉ में नहीं लिखा हुआ। अगर आप U.P में हो, अगर आप BIHAR में हो तो आपको पता होना चाहिए। बाकी राज्यों में भी ऐसा होता होगा, मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ। लेकिन U.P BIHAR में मैंने डील करा है। सर आप दिल्ली की बात नहीं कर रहे, भाई दिल्ली में नहीं होता, होता है तो कम होता होगा, लेकिन दिल्ली में मैं REGISTRATION अप्लाई करता हूं, मेरे पास कोई रिजेक्शन नहीं आती। और अगर कोई रिजेक्शन आती है मैं डॉक्यूमेंट दे देता हूं, उसके बाद वो शॉर्ट आउट हो जाती है, वो नहीं बुलाते। लेकिन U.P BIHAR में जब तक आपको बुला ना ले, जब तक आपसे पैसे ना ले ले, तब तक ये REGISTRATION ही नहीं दे रहे। और रेट फिक्स हो रखा है, कोई हजार ले रहा है, कोई दो हजार, कोई पांच हजार, यहां तक कि कई लोग तो दस हजार भी ले रहे हैं। क्या ये गलत है या नहीं है? बिल्कुल गलत है। मैं हाथ जोड़कर अपने जो मुख्यमंत्री है योगी आदित्यनाथ जी, जो हमारे फाइनेंस मिनिस्टर है, उनसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि भैया थोड़ा सा टाइट कर दो इन लोगों को, इन्होंने जीना दुखी कर दिया है। क्योंकि इस नोटिस को देखकर आप भी परेशान हो जाएंगे। ये ऐसी ऐसी चीज मांगते हैं कि जो GST लॉ में कहीं नहीं लिखी। मैं बताता हूं क्या मांगा इन्होंने हमारे क्लाइंट से। इन्होंने कहा कि प्लीज अपलोड एमओए एओए और बोर्ड रेजोल्यूशन। भैया एमओए एओए कहां पर दे हम आपको? क्या आपके पोर्टल में इतनी जगह है कि एमओए और एओए अपलोड भी हो जाए? जब वो अपलोड ही नहीं हो सकता तो हम आपको कैसे दें? और GST के कौन से रूल में रखा है ये चीज मांगनी है? इसके बाद इन्होंने क्या बोला है और सुनो, इन्होंने बोला your address is residential place, कि तुम्हारा जो एड्रेस है वो रजिस्ट जो है रेजिडेंशियल पैलेस है।
अरे भाई मेरा एड्रेस रेजिडेंशियल पैलेस है, हो तो क्या दिक्कत है? क्या मैं अपने घर से बिजनेस नहीं करता? अभी मेरी नौकरी चली गई और मेरी नौकरी चली गई, मैंने सोचा है कि घर से ना ऑनलाइन काम शुरू कर दूं, तो क्या मैं घर से कमर्शियल एक्टिविटी नहीं कर सकता? कर सकता हूं। अगर मेरे पड़ोसियों को दिक्कत नहीं है, मेरे बिल्डिंग वाले को दिक्कत नहीं है, मेरी सोसाइटी को दिक्कत नहीं है, तो तुम्हें क्यों दिक्कत हो रही है? तो इन्होंने क्या बोला कि भाई आप घर से, आपका घर का एड्रेस है और आप यहाँ से कमर्शियल एक्टिविटी करना चाहते हो जिसमें ट्रेडिंग होगी, ये सारी चीजें होगी, तो आप हमें एनओसी दो। हमने एनओसी दे दी, हमने यहाँ पर क्या करा, सोसाइटी से एनओसी दे दी। फिर ये कह रहे कंपिटेंट अथॉरिटी से एनओसी लाओ। कौन सी से लाए? क्या फायर ब्रिगेड से एनओसी लाए? आप REGISTRATION दे रहे हो, क्या चीज दे रहे हो? और अब आप मुझे बताना, जैसे ही हमने तुम्हें पैसे दिए, जैसे ही क्लाइंट ने पैसे दिए या आपको पैसे पहुंच गए, तब ये सारे डिफॉल्ट सही हो गए क्या? तो आप ये गलत कर रहे हो, आप ऐसा मत करो। आप जो हमारे प्रधानमंत्री जी मोदी जी हैं, उनका जो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस है, आप उसे बिल्कुल फेल कर रहे हो। आप कहते हो पुलिस वेरिफिकेशन करा के लाओ, अरे ऐसी ऐसी चीजें मत बोलो ना आप। आप क्लियर बोल दो ना, इस नोटिस में लिख कर दे दो ना कि दस हजार रुपए की रिश्वत ले आओ, या ऐसा करो अब की बार जब बजट आए ना तो फाइनेंस मिनिस्ट्री से एक सेक्शन लिखवा लो अपने नाम का, एक सेक्शन लिखवा लो REGISTRATION के अंदर, एक नया सेक्शन ऐड करवा लो, सेक्शन थर्टी ए, कि इसमें ना रिश्वत जाएगी GST ऑफिसर को। अरे भाई गवर्नमेंट ये चीज समझ क्यों नहीं रही कि आप GST के कोई फीस नहीं लेते, प्रोफेशनल REGISTRATION करने का पांच सौ रुपए, हजार रुपए, दो हजार रुपए लेता है, और आप रिश्वत के नाम पर दस दस हजार रुपए मांगते हो। तो आप कैसे बिजनेस को सरवाइव कर पाएंगे? किसी ने अभी बिजनेस शुरू नहीं करा, आप दस दस हजार रुपए मांग रहे हो उससे। अरे भाई उसे पहले बिजनेस चल तो जाने दो उसका, तब आप उससे पैसे मांग लेना, ये आपको शर्म आनी चाहिए। मैं उन सारे ऑफिसर्स को कह रहा हूं जो ये पैसे मांगते हो आप, क्या आपको गवर्नमेंट से तनख्वाह नहीं मिलती? अगर आपको गवर्नमेंट से बीस हजार पचास हजार तनख्वाह नहीं मिलती तो छोड़ दो नौकरी, और अगर आपको ये तनख्वाह प्रॉपर नहीं मिलती तो दूसरा काम कर लो। क्यों रिश्वत लेते हो? रिश्वत लेने के साथ साथ पैसा नहीं मिलता आपको, पैसे के साथ बद्दुआ भी मिलती है। अगर आपको इस पैसे से काम नहीं चल रहा है, दूसरा काम कर लो, या आप गवर्नमेंट जॉब में सिर्फ रिश्वत के लिए ही आए हो। भैया मुझे गुस्सा इस वजह से आ रहा है क्योंकि मेरा क्लाइंट मुझसे कहता है कि भाई आप REGISTRATION अप्लाई करते हो, डिपार्टमेंट REGISTRATION ही नहीं देता। दूसरा सीए, दूसरा एडवोकेट, दूसरा प्रोफेशनल REGISTRATION अप्लाई करता है, मिल जाता है, क्योंकि उसने फिक्स कर रखा है वहां पर कि हजार रुपए, दो हजार रुपए, पांच हजार रुपए जाएंगे। मैं कहता हूं कि मैं पैसे नहीं दूंगा गवर्नमेंट को, मैं रिश्वत नहीं दूंगा, तो तब आप मुझे REGISTRATION नहीं देते। तो आप तो मेरी काबिलियत पर क्वेश्चन उठा रहे हो ना, तो यहां पर यह बात बहुत गलत है भाई। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक फैलाओ, जिससे कि ये रिश्वत का काम बंद हो जाए। ठीक है, दिल्ली में ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन U.P के REGISTRATION में जितनी मुझे दिक्कतें आई हैं, मैंने पहले भी ट्वीट करा है, मैंने पहले भी ट्वीट करा है, लेकिन अब आपसे सहयोग चाहिए मुझे कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फैलाओ, जिससे कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस हो, इस तरह की रिश्वत लेने का कल्चर ख़त्म हो। क्योंकि अगर आप एक बार रिश्वत दे देते हो तो फिर उसे आदत पड़ जाती है रिश्वत की, और फिर वो उसी तरीके से हर व्यक्ति से मांगता है। तो मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको यही कहना चाहता हूँ, भाई REGISTRATION में ऐसा कहीं नहीं लिखा, किसी सेक्शन में नहीं लिखा, लेकिन ये सिर्फ नोटिस डाल के रिजेक्शन करके ये सिर्फ पैसे लेते हैं और फिर उसके बाद सारे डिफ़ॉल्ट इनके सही हो जाते हैं, जो कि बहुत गलत है। तो इस पर थोड़ा सा एक्शन होना चाहिए। मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ, और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर लो। और हम पूरे GST लॉ में हम पढ़ाते हैं अपनी पेन ड्राइव में, हम हमारा फेस टू फेस बैच अभी एक स्टार्ट होने वाला है दिसंबर में, हम उसमें सब में पढ़ाते हैं कि REGISTRATION में कहीं ऐसा कुछ नहीं लिखा, ये चीज़ें देनी है, लेकिन ये GST ऑफिसर मांगते हैं, जो कि बहुत गलत है। मेरी उनसे भी एक रिक्वेस्ट है कि सर देखो, मैं आपसे मानता हूँ कि आपकी गवर्नमेंट जॉब है, लेकिन सर सारे ऑफिसर नहीं, कुछ लोग जो आप दो चार पाँच लोग हैं, आप भी ये वीडियो देख रहे होंगे, मेरी हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है सर, सर परेशान ना करो आप ऑफिसर्स को, जी ये जो भी हमारे क्लाइंट्स हैं इन्हें परेशान ना करो, आप रिश्वत ना लो सर, जो आपको पैसा मिल रहा है सैलरी का वहाँ से लो, अपनी नॉलेज बढ़ाओ, कोई और काम कर लो अगर पैसा पूरा नहीं हो रहा। हम भी तो मेहनत कर रहे हैं ना यहाँ पर बैठकर, हम तो यहाँ पर कोई रिश्वत नहीं ले रहे, हम भी तो मेहनत कर रहे हैं ना। तो प्लीज़ ये मेरी रिक्वेस्ट है, हमारे देश को बचा दो थोड़ा सा, क्योंकि अगर आप इकोनॉमी में पढ़ते हो तो इकोनॉमी में एक बात कही गई है, जिस देश में भ्रष्टाचार सबसे ज़्यादा है उस देश की ना रैंकिंग नीचे आ जाती है, उस देश में लोग बाग इन्वेस्ट नहीं करना चाहते। तो अगर आपको देश को बचाना, कुछ देश के बारे में भी सोच लो, ठीक है ना, नहीं तो आप अपने टैलेंट का पैसा कमाओ ना सर, क्यों रिश्वत का पैसा कमाते हो? अगर आप में टैलेंट नहीं है तो इत-, जितना पैसा आपको गवर्नमेंट दे रही है उसमें सब्र करो, क्या जरूरत है? आप रिश्वत के पैसे से अगर मनाली घूम के आ रहे हो, आप अंडमान घूम के आ रहे हो, ये सही नहीं है। अपनी मेहनत के पैसे से घूम के आओ ना, अपने टैलेंट से घूम के आओ ना, किसी गरीब की हाय मत लो ना सर। ये मेरी हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है। आशा करता हूँ आपको मेरा मैसेज क्लियर हो गया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा कि अगर आपको ये वीडियो कैसी लगी। और मैं माफ़ी चाहूँगा, मैंने इतने कठोर शब्दों का प्रयोग करा, लेकिन कई बार गुस्सा आ जाता है जब ये लोग रिश्वत एक हद से ज़्यादा मांगते हैं, हर केस में मांगते हैं, वो बहुत ज़्यादा गलत हो जाता है। रिश्वत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। चाहे आप GST REGISTRATION की पाँच हज़ार रुपये फीस लगा दो, दस हज़ार फीस लगा दो, हम गवर्नमेंट को पैसा दे देंगे, लेकिन रिश्वत नहीं देंगे। चलिए जी, इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। Thank you for watching.